अस्सलाम Class four SST worksheet number six lesson number six में हम question number one and two complete कर चुके हैं। आज हम इसका क्वेश्चन नंबर थ्री कंप्लीट करेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री है how can we recycle wastage आप किस तरीके से बेकार या ज़ाया चीज़ों को दोबारा से कारामद बना सकते हैं? Answer number one reuse plastic bags जितने भी प्लास्टिक बैग्स हैं, उसको आप दोबारा से रीयूज़ कर सकते हैं, दोबारा से इस्तेमाल कर सकते हैं। Number two buys rechargeable batteries आप जितनी भी रिचार्जेबल बैटरीज़ हैं, उनको ख़रीद सकते हैं। Number third recycle electronic items आप दोबारा से इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों को रिसाइकल कर सकते हैं सच एज सेल फ़ोन और टीवी जैसे सेल फ़ोन और TV. Question number four what wastage can be recycled for planting tree ETC कौन सी चीज़ें हैं या ज़ाया या बेकार चीज़ें हैं जिसको आप रिसाइकल करके प्लांटिंग के लिए यानी दरख्त उगाने के लिए दरख्त के तौर पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। Answer we can use old jars and tin cans as flower और ट्री पोट्स। आप ओल्ड जार्स यानी जितने भी पुराने जार हैं और टिन कैंस हैं उसको आप उसमें फ्लावर्स या फिर ट्री पोट बनाकर यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद एम सी क्यूज़ हैं। ये पेज नंबर वन में आपने सारा काम करना है। इसके बाद अब पेज नंबर टू में हम एम सी क्यूज़ करेंगे। MCQs number one, harsh sounds of loudspeakers, music or horn make many people dash A deaf B blind. जो चुभती हुई आवाज़ें हैं लाउड स्पीकर की, म्यूज़िक की और हॉर्न की, वो लोगों को क्या कर देती हैं? बहरा कर देती हैं या अंधा कर देती हैं। नंबर ए यानी बहरा कर देती हैं। Number two, solid waste can be classified in. Solid waste की कितनी टाइप्स होती हैं या कितनी उनको क्लासिफिकेशन होती है। Number one four forms, number two two forms. इसकी कितनी फॉर्म्स होती हैं? टू फॉर्म्स होती हैं। Number third, in Pakistan over ten thousand tons of solid waste in generated. Pakistan में दस हज़ार टन सॉलिड वेस्ट जनरेट किए जाते हैं एवरी डे एवरी वीक, यानी रोज़ाना किए जाते हैं, इसलिए ए पर टिक हो जाएगा। Number four, greening the environment is more important in. हमारी इन्वायरमेंट यानी आबो हवा को हम हरा भरा कर सकते हैं, वो किस में ज़रूरी होता है? A rural environment, B urban environment. Rural यानी देहाती इन्वायरमेंट में, माहौल में, या फिर शहरी माहौल में। तो हम यहाँ यहाँ पे क्या करेंगे? बी पे टिक करेंगे यानी अर्बन इन्वायरमेंट। इसके बाद आपने पेज नंबर थर्ड पर एक्टिविटी करनी है। Name some ways of recycling. आपने नाम बताने हैं उन तरीकों के जिससे आप चीज़ों को रिसाइकल कर सकते हैं यानी दोबारा से प्रोसेस में ला, ला सकते हैं। Number one, reuse plastic bags. आप प्लास्टिक बैग रीयूज़ कर सकते हैं। Get crafty. Number third, spending green. Number fourth, ask for recycling bin and at school.
Number fifth, donate old sheets, towel and clothing to charity. इन तरीक़ों से आप क्या कर सकते हैं, चीज़ों को रिसाइकल कर सकते हैं। आपने ये तीन पेजेस को काम दिया गया है आपको। नंबर वन पेज पर आपने क्वेश्चन आंसर्स करने हैं, नंबर टू पेज पर आपने एम सी क्यूज़ और नंबर थर्ड पर आपने एक्टिविटी करनी है। सारा काम वैसे ही करना है जैसे आप क्लास में करते हैं। अल्लाह हाफिज़।